Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए बायोलॉजी का फिफ्टींथ क्लास लेके आया हूं, जिसमें आज हम लोग जानेंगे आपका Large Intestine के बारे में। इससे पहले जो आपका वीडियो आया था उसमें हमें small intestine को क्या कर चुके थे, खत्म कर चुके थे। अब नेक्स्ट जो पार्ट आएगा आपका Large Intestine आएगा। इसके बाद हम आगे आगे करके क्या करेंगे, छोटे छोटे पार्ट में सारे चीज को हम क्या करेंगे, जानेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आपका ये फिफ्टींथ नंबर वीडियो है आपका, ठीक है। इससे पहले आपका फोर्टीन्थ वीडियो, वीडियो आ चुका है, जिसमें हम क्या कर चुके हैं, बाकी जो पीछे के सारे चीज है सारे चीज को रिवाइज कर चुके हैं। इससे पहले अगर आप नहीं देखें तो उसमें भी आप सारी चीज को देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले एक एक करके हम जानेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम जानेंगे Large Intestine, ठीक है। Large Intestine के बारे में जानेंगे। सबसे पहले तो इसको हम देखेंगे, इसको तीन पार्ट में बांटा गया है, ठीक है। जनरली जो है इसका तीन पार्ट होता है, एक होता है सीकम होता है, दूसरा कोलोन होता है और तीसरा आपका जो रेक्टम होता है, ठीक है। इसी में हम बात करेंगे तो Large Intestine का जो लेंथ होता है वो पांच फीट के करीब में होता है, फाइव फीट होता है, ठीक है। आप एक चीज और ध्यान रखिएगा, Large Intestine का जो मेन पार्ट होता है आपका कोलोन ही होता है, इसीलिए Large Intestine को कहीं कहीं पे कोलोन भी देगा, तो आप वहां पे कंफ्यूज मत करिएगा, दोनों सेम ही चीज है। नेक्स्ट हम जानेंगे आपका सीकम, ठीक है ना। सीकम हो गया, कोलोन हो गया, रेक्टम हो गया, ये तीनों का क्या क्या आपका वर्क है, ये सारे चीज को हम देखेंगे। सबसे पहले तो हम जानेंगे सीकम। सीकम क्या करता है, तो ये आपका कनेक्ट टू बता रहा है कि large intestine to small intestine, यानी कि Large Intestine को small intestine से जोड़ने का काम जो आपका करता है वो कौन करता है, आपका सीकम ही करता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि इसका और क्या वर्क है, तो ये आपका अनडाइजेस्टिव जो फूड होता है, अनडाइजेस्टिव जो फूड होता है उसको क्या करता है, कोलोन तक पहुंचाने का काम जो करता है वो कौन करता है, सीकम ही करता है। और इस सबसे पहला पार्ट होता है आपका Large Intestine का। ये शाकाहारी जंतुओं में बता रहा है का बता रहा है अगर हम बात करेंगे जो आपका हर्बीवोरस जो होता है, एनिमल्स होते हैं, उसमें ये क्या होता है, थोड़ा लंबा होता है, याद रखना है इस चीज को। नेक्स्ट हम बात करेंगे कोलोन। कोलोन क्या है, तो ये अब ये क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है किस चीज को, वाटर को, ठीक है ना। और एक चीज और ध्यान में रखिएगा कि कोलोन में ही एक ई कोलाई करके आपका एक बैक्टीरिया होता है, ठीक है ना। ई कोली देता है, कहीं ई कोलाई भी देता है, कहीं पर कहीं पर आप पढ़िएगा तो ई कोली ही सिर्फ देता है, बैक्टीरिया होता है जो कि आपका क्या है, दोनों चीजें आपका ज्यादा होगा तो आपको प्रॉब्लम्स है, ठीक है, कम होगा आपको एक मेंटेन में होना चाहिए, ठीक है ना। ये क्या करता है आपको ध्यान में रखना है, तो ये ध्यान रखिएगा, ये आपका प्रोटेक्शन करता है किस चीज को, Large Intestine को ही करता है। बहुत ज्यादा होगा तो उससे भी आपको क्या होगा, आपको प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है ना। ये एक बैक्टीरिया होता है, याद रखना, ये एक बैक्टीरिया होता है जो आपका कोलोन में क्या होता है, पाया जाता है, ठीक है। जो आपका फूड को क्या करता है, फूड को एब्जॉर्ब करने में उससे जो होता है उसको हेल्प करता है, ठीक है ना। ये प्रोटेक्शन कह सकते हैं कि करता है आपका ई कोलाई जो बैक्टीरिया होता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे रेक्टम। रेक्टम का क्या वर्क होता है, तो ये अनडाइजेस्टिव जो फूड होता है इसको एक्सक्रीट थ्रू बता रहा है कि एनस के थ्रू इसको क्या करता है, बाहर निकालने का काम आपका कौन करता है, आपका रेक्टम करता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे डाइजेस्टिव एंजाइम के बारे में। तो डाइजेस्टिव एंजाइम आपको तीन प्रकार का यहाँ पर पढ़ना है, ठीक है ना, यही तीन आपका मेन है, ठीक है। सबसे पहले तो कार्बोहाइड्रेट हो जाएगा, फैट हो जाएगा और आपका प्रोटीन हो जाएगा, ठीक है। एक एक करके हम जानेंगे। सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट, तो कार्बोहाइड्रेट में आप पढ़ चुके हैं, कार्बोहाइड्रेट एक पॉली डाइसेकेराइड होता है और एक डाइमोनोसैकेराइड है, आपका दोनों पढ़ना है, ठीक है ना। इसी में आपको ध्यान में रखना है कि पॉली में जो होता है डाइसेकेराइड तोड़ने के लिए बता रहा है कि टू एंजाइम्स होते हैं, दो प्रकार के एंजाइम्स होते हैं जो डाइसेकेराइड को आपको तोड़ने के लिए क्या करता है, हेल्प करता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कौन कौन, तो एक होता है टाइलिन हो गया जो कि सैलिवा में, जो कि आपका क्या करता है, स्टार्च को डाइजेस्ट करता है, स्टार्च को पाचन करता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे दूसरा जो है आपका एमाइलेज है, जो कि pancreatic juice में आपका क्या होता है, ये पाया जाता है, जो कि ग्लाइकोजिन का आपका क्या करता है, पाचन करता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसी में आपका डाइमोनोसैकेराइड जो होता है, इसको तोड़ने में आपको तीन गो थ्री टाइप्स का जो एंजाइम्स होता है वो आपका हेल्प करता है, ठीक है। थ्री टाइप्स का जो एंजाइम होगा वो हेल्प करेगा। सबसे पहला अगर हम बात करेंगे तो आपका माल्टोज हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा सुक्रोज हो जाएगा और तीसरा लैक्टोज हो जाएगा। माल्टोज अगर हम बात करेंगे तो ये क्या होता है, माल्टोज तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज मिलता है, माल्टोज बनेगा आपका। सुक्रोज जो होता है ग्लूकोज प्लस फ्रुक्टोज मिलेगा तो आपका सुक्रोज का निर्माण होगा। लैक्टोज का अगर हम बात करेंगे ग्लूकोज प्लस ग्लैक्टोज अगर मिलेगा तो आपका लैक्टोज का निर्माण होगा। और ये जो होता है intestinal juice होता है, ठीक है, इंटेस्टाइन जूस में ही क्या होता है, ये आपका पाया जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसके बाद आपका अगर हम बात करेंगे तो अब आएंगे हम प्रोटीन पे, ठीक है। अब आएंगे हम फैट नहीं, सबसे पहले हम प्रोटीन को देख लेंगे। प्रोटीन जो होता है, प्रोटीन में आप पहले भी पढ़ चुके हैं, जब हम वहां पे प्रोटीन पार्टिकुलर वीडियो लाए हैं वहां पे ये सारा कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है, सारे चीज को वहां पे हम क्लियर कर चुके हैं। लेकिन यहाँ पे रोल पढ़ना है कि लार्ज इंटेस्टाइन में आपका क्या रोल होता है, ठीक है। तो देखिए प्रोटीन जो होता है सबसे पहले पेप्टोन में कन्वर्ट करता है, फिर पेप्टाइड में कन्वर्ट करता है, फिर पेप्टोन में, और फिर लास्टली जो होता है एमिनो एसिड में क्या होता है, ये कन्वर्ट करता है, ठीक है। उसी चीज को आपको ध्यान में एक चीज और रखना है कि प्रोटीन जो होता है पेप्टाइड में होता है ना, ये तो ये आपका पेप्सिन रेनिन क्या करता है, पेप्सिन रेनिन तोड़ते हैं, ठीक है ना। पेप्सिन रेनिन में इसको क्या करता है, तोड़ता है पेप्टाइड, ठीक है। और ये जो होता है गैस्ट्रिक जूस, ठीक है ना, अमाशय में होता है, ठीक है ना, ये गैस्ट्रिक जूस में होता है। अमाशय में मतलब ये होता है आपका, जिसको आपका गैस्ट्रिक जूस, जिसको हम जठर रस बोलते हैं, आपको पहले बता चुके हैं, small intestine में इस चीज को बताया जा चुका है। नेक्स्ट हम बात करेंगे पेप्टाइड के बारे में। अगर हम बात करेंगे तो पेप्टाइड जो होता है पेप्टोन, ठीक है ना, पेप्टोन में आपका ये जब टूटता है आपका, ठीक है ना, किसके द्वारा है, तो ये आपका एक चीज ध्यान रखना है कि ट्रिप्सिन होता है और आपका क्राइमो, ठीक है ना, क्राइमो या आपका क्राइमो आपका C H R C H R Y M O भी देता है आपका, दोनों स्पेलिंग देता है, इसमें आप कंफ्यूज मत करिएगा। काइमो भी देता है आपका, काइमो प्रोटीन भी आपको, काइमो ट्रिप्सिन भी आपको देता है, ठीक है, कहीं कहीं पे तो काइमोट्रिप्सिन देगा आपको, तो काइमोट्रिप्सिन और ट्रिप्सिन दोनों आपको ध्यान में रखना है कि ये आपका क्या करता है। उसके बाद ये आपका कहां पर होता है, तो ये pancreatic juice में आपको क्या होता है, पाया जाता है। कौन कौन, आपका ट्रिप्सिन और ये आपका काइमोट्रिप्सिन। काइमोट्रिप्सिन और ट्रिप्सिन क्या है, एक प्रकार का एंजाइम होता है, डाइजेस्टिव एंजाइम है, आपको पाचन करने में ये सारा चीज आपका हेल्प करता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे पेप्टोन। तो पेप्टोन जो होता है लास्टली आपका किस चीज में कन्वर्ट करता है, एमिनो एसिड में कन्वर्ट करता है। और आपको पता होना चाहिए इसमें भी आपका क्या इरिप्सिन आपको देखने के लिए मिलेगा, जो कि इंटेस्टाइन जूस में क्या होता है, ये पाया जाता है।
नेक्स्ट हम बात करेंगे अब लास्टली जो है आपका फैट के बारे में। फैट के बारे में अगर हम बात करेंगे तो फैट का जो पाचन होता है वो कौन करता है, लाइपेज करता है। इस चीज को ध्यान में रखना है, लाइपेज जो एंजाइम होगा वो आपका करेगा। और ये आपका pancreatic juice में ये भी आपका क्या होता है, पाया जाता है। जनरली ज्यादातर जो आपको देखने के लिए मिल रहा है सबका सब आपको pancreatic juice में ही देखने के लिए मिल रहा है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसका पाचन जो होता है मुख्य रूप से बाइल जूस करता है, ठीक है ना। इसका जो पाचन, जो फैट का पाचन अगर हम बात करेंगे बाइल जूस जो कि आपका जठर रस हो जाएगा, वो आपका क्या करता है, इसका ये करता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे, आपको ध्यान में रखना है कि आपका कौन हो जाएगा, सम फैक्ट्स बता रहा है, कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स जो है आपको याद रखना है इसको, ठीक है ना। ये आपका क्या हो जाएगा, सबसे पहले अगर हम बात करेंगे तो द Large Intestine जो होता है, पहला आपको हम बात करेंगे इज अबाउट बता रहा है कि 5 फीट बता रहा है कि लॉन्ग होता है एंड 3 इंच बता रहा है कि वाइड होता है, ठीक है। तो एक चीज और आपको कहीं पे देता है कि small intestine और large intestine में आपको सुनने के लिए मिलेगा कि small intestine क्या होता है, बड़ा होता है। तो large Intestine, तो large Intestine जो होता है ना, बहुत ज्यादा जो उसका विदित जो होता है ना वो आपका small intestine से ज्यादा होता है, इसीलिए इसको large Intestine के नाम से हम क्या करते हैं, जानते हैं, ठीक है। लंबाई में अगर लेंथ में बात करेंगे तो लेंथ में आपका small intestine बड़ा हो जाता है, इस चीज को ध्यान रखना है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इन द Large Intestine जो होता है मेनली जो होता है वाटर इज एब्जॉर्ब होता है और फूड कैन भी बता रहा है कि लास्ट इन द बता रहा है कि Large Intestine फ्रॉम बता रहा है कि 18 आवर अप टू 2 डेज, यानी कि Large Intestine में जो फूड आपका होता है वो आपका 18 आवर से लेके आपका कितना देर तक रहता है आपका, तो ये 2 दिन तक, 2 डेज तक आपको देखने के लिए मिल सकता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे ओवर बता रहा है कि 400 बता रहा है कि स्पीसीज बता रहा है 400 से ऊपर बता रहा है कि जो बैक्टीरिया होता है लिव इन आवर बता रहा है कि Large Intestine में हमारे अंदर जो होता है 400 से ऊपर बता रहा है कि बैक्टीरिया जो होता है जो कि आपका क्या करता है, ये सब जो होता है क्रिएटिंग बता रहा है विटामिन मिनरल्स हो गया, प्रिपेयरिंग बता रहा है कि वेस्ट, ये सारा चीज का निर्माण फॉर्मेशन करने में आपको हेल्प करता है, ये जो आपको देखने के लिए मिलता है। और एक चार, एक चीज और ध्यान रखना है कि स्मॉलर देन बता रहा है कि ऐसा, यानी कि small intestine से ये क्या होता है, छोटा होता है, इस चीज को ध्यान में रखना है। और इसका जो शेप होता है वो यू शेप का आपको देखने के लिए मिलेगा। और इसी के साथ आपका जो वीडियो है वो कंप्लीट हो चुका। इसके बाद जो नेक्स्ट इसका पार्ट आएगा उसमें फिर हम आगे क्या करेंगे, धीरे धीरे सारी चीजों को जानेंगे, ठीक है। और इसी के साथ ये आपका छोटा सा पार्ट था, इसमें हम क्या किए 10 मिनट में मात्र आपका ये कंप्लीटली इसको खत्म कर चुके हैं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर हम मिलेंगे, तब तक वीडियो को अच्छे से देखिए। इससे पहले भी आपका सारा वीडियो जो डाला हुआ है उसको भी आप देख सकते हैं, स्टार्टिंग से डाला हुआ है, आप उसको देखिए, आपके लिए बेटर होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.